हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का आपके अपने channel to the point home science में। फ्रेंड्स, आज हम लोग जो देखने वाले हैं वो हमारा होगा M A first year, okay, M A first semester home science, और जिसमें हम लोग देखेंगे फर्स्ट पेपर उन्नत मानव विकास यानी एडवांस जो है ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में हम लोग देखेंगे। Very important question है, आप लोग बिल्कुल देख सकते हैं, very important question है जो कि आपके हर बार पेपर में पूछा जाता है। कोई भी आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर या मॉडल पेपर उठा के देखेंगे, आराम से आपको क्वेश्चन पेपर, आपको ये क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो home science M A first semester का ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आपका क्या है चैप्टर है और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसी को हम लोग आज देखेंगे और डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए हम लोग अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। तो टॉपिक आप लोग बिल्कुल स्क्रीन पे देख सकते हो। टॉपिक हमारा है विकास की विशेषताएं, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या है तो आपकी वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है और बहुत बार पेपर में पूछा गया है विकास की। आप Home science अभी आप लोग का दिसंबर में यूजीसी नेट का पेपर आ रहा है, उसमें प्रथम पेपर की बात करिए, चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करिए, वहाँ पर भी विकास की अवस्थाएं, विकास की विशेषताएं, विकास और वृद्धि में अंतर, ये सब सारे क्वेश्चन बनते हैं, उसकी परिभाषा हो, अर्थ हो, तो ये सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो इसलिए हम आपको बोलेंगे कि आपके वेरी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को स्किप नहीं करिएगा। तो विकास की अवस्था में सबसे पहली जो विशेषता होती है निरंतर प्रक्रिया का विकास। हमने भी आप लोगों को वृद्धि और विकास में अंतर जब पढ़ाया था तब वहाँ पर भी बताया था कि हमारा विकास क्या होता है, वो क्या होता है, एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है। जब जो एक शिशु है गर्भ में आता है, गर्भ से लेकर जब तक उसकी मृत्यु नहीं हो जाती तब तक क्या होता है, उसका विकास होता है। अब विकास आप लोगों को पता है कि जब तक किशोरावस्था होता है, ओके, किशोरावस्था तक क्या होती है, ये विकास आपका कैसे चलता है, धनात्मक चलता है। और प्रौढ़ावस्था, प्रौढ़ावस्था तक, सॉरी, प्रौढ़ावस्था तक ये अवस्था क्या करता है, विकास आपका धनात्मक होता है। लेकिन प्रौढ़ावस्था के बाद जैसे जैसे वयस्कावस्था, वृद्धावस्था में जाता है, ये माइनस में हो जाता है, यानी ऋणात्मक विकास होने लगता है, कुछ चीज़ें घटने लगती हैं। तो विकास होता है चाहे जैसे हो, चाहे आपका वो धनात्मक हो रहा हो या ऋणात्मक हो रहा हो, तो ये विकास आपका होता रहता है। तो विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास का यह क्रम मानव की गर्भावस्था से लेकर मृत्यु तक चलता रहता है। विकास की प्रक्रिया निरंतर, ठीक है। तो थ्योरी आप लोग पढ़ लीजिएगा, हम आप लोग को बस समझा दे रहे हैं ताकि वीडियो लंबी ना हो और आप लोग आराम से उस चीज़ को इंजॉय करके तैयार कर सके। ओके, तो सहज प्रक्रिया अभिगमन, सहज प्रक्रिया का अभिगमन का मतलब हो गया कि आप कोई चीज़ कर रहे हो, ठीक है, क्या कर रहे हो। देखिए यहाँ पे वाटसन ने क्या कहा है, वाटसन ने कहा है कि आपका जो बालक जब जन्म लेता है तो सभी बालक क्या होते हैं, एक समान होते हैं, उसकी निश्चित शारीरिक रचना होती है, उसमें कुछ सहज क्रियाएं भी होती है, ठीक है। इन तीन संवेग होते हैं। ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है लघु उत्तरीय में कि बालक में प्रथम कौन से संवेग होते हैं, या आपसे इस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है कि जन्म से समय कौन से जो है संवेग नहीं पाए जाते हैं, तो आप लोग बिल्कुल इसको याद रखिएगा। प्रेम का जो है संवेग पाया जाता है जन्म के समय, भय भी होता है और क्रोध, ये क्रोध है, क्रोध नहीं लिखा है, तो ये भय जो ये होते हैं बच्चों में, ये संवेग शुरू से पाए जाते हैं, ठीक है। ईर्ष्या वगैरह ये सब जन्म में नहीं होता, जैसे जैसे बालक का विकास होता जाता है वैसे वैसे उसमें विकास क्या होता जाता है, इन संवेगों का भी विकास होता चला जाता है। तो आपका यहाँ पे क्या है, सहज क्रियाओं का अभिगमन। तो ये सहज क्रियाएं कुछ ऐसी होती हैं, बच्चे का रोना हो गया, बच्चे का हंसना हो गया, किसी के प्रति प्रेम दिखाना यानी माँ के को देखकर खुश हो जाना, किसी अनजान व्यक्ति को देखकर क्या करना, डर जाना, रोने लगना। क्रोध करने का मतलब जब बच्चों को माँ प्यार नहीं करती तो वो क्रोध की वजह से रोने लगते हैं, हाथ पैर पटकने लगते हैं। तो ये कुछ ऐसी सहज क्रियाएं होती हैं जो उसमें दिखाई देती हैं। देन होता है विकास की अगर तीसरी विशेषता करेंगे तो व्याप जो है विकास जो होता है एक व्यापक होता है, क्योंकि आप सबको पता है कि अगर हम लोग विकास किसकी बात कर रहे हैं, विकास की बात करेंगे तो विकास इतना व्यापक होता है और वृद्धि तो क्या होता है, तो वृद्धि इसी के अंदर का एक छोटा सा भाग होता है। तो वृद्धि की तुलना में अगर हम विकास की बात करेंगे तो ये बहुत व्यापक होता है। और क्योंकि आपको पता है कि गर्भ से शुरू हो रहा है, यूँ मान के चलिए इनिशिएशन से ये शुरू हो जाता है, ठीक है, गर्भाधान से शुरू होकर मृत्यु तक ये चलने वाला होता है, तो ये बहुत ही व्यापक होता है, मानव विकास संभव होता है, ठीक है। हर मोड़ पे, हर मोड़ पे या प्रत्येक मोड़ पर मानव विकास संभव होता है, इसलिए इसे बहुत व्यापक रूप से स्वीकारा गया है। ओके, फोर नंबर पे हम लोग देखेंगे, फोर नंबर इसकी विशेषता जो है, फोर नंबर विशेषता आंतरिक प्रक्रिया। अब देखिए विकास जो होता है, वृद्धि जो होती है उसको हम लोग माप सकते हैं, उसे देख सकते हैं, कोई व्यक्ति का भार कितना है ये उसकी वृद्धि होती है, उसकी हाइट कितनी है ये देख सकते हैं, उसका हेयर कितना है, नेल्स, ये सारी चीज़ें हम लोग नाप सकते हैं, ये हमारी वृद्धि होती है। लेकिन विकास जो होती है वो आंतरिक प्रक्रिया होती है जिसको मापा नहीं जा सकता। मानव विकास शारीरिक शरीर की आंतरिक क्रिया है, या देखा दिखता नहीं है, इसका मापन भी मुश्किल होता है, ठीक है। वही है जैसे बालक की वृद्धि के कारण उसका जो आंतरिक विकास होता है उसे देखा नहीं जा सकता है। ओके, उसके बाद आपने फाइव नंबर पे देखना है, निश्चित क्रम होता है, ये एक अपने निश्चित क्रम से चलता है। जब आप लोग सिद्धांत पढ़े हैं, अभी मैंने सिद्धांत का टॉपिक दिया नहीं, सिद्धांत पढ़ेंगे तो उसमें भी आपको ये सारे टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे कि एक निश्चित क्रम होता है, ठीक है। तो इसका एक निश्चित क्रम होता है, ये अपनी क्रम के अनुसार, अपनी अवस्था के अनुसार ये क्या करता रहता है, बढ़ता रहता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे बिल्कुल देख सकते हैं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था आता है, फिर युवावस्था आता है। मानव विकास की क्रमिक अवस्थाएं होती हैं, सबकी अपनी अवस्था होती है। सबसे पहले शैशवावस्था, बच्चा जन्म लिया शैशवावस्था, देन वो धीरे धीरे बढ़ा, वो बढ़ा तो बाल्यावस्था में आया, उसके बाद वो बढ़ेगा किशोरावस्था, युवावस्था। तो इस तरह से निश्चित क्रम में वो उस, क्या होता है, विकास चलता रहता है। तो इसकी एक विशेषता ये भी है। देन हम लोग देखेंगे फाइव सिक्स नंबर पे हम लोग अपना क्वेश्चन देखेंगे, सॉरी टॉपिक को देखेंगे। तो सिक्स नंबर का हमारा पॉइंट क्या है, मात्रात्मक एवं गुणात्मक। देखिए अभी हमने बताया कि हम वृद्धि का विकास जब देखते हैं तो वृद्धि का विकास कैसा होता है, वृद्धि को हम माप सकते हैं, लेकिन हमारा विकास जो होता है विकास को मापा नहीं जा सकता है। तो कुछ ऐसे विकास होते हैं जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, उसके गुण के अनुसार या उसके मात्रा के अनुसार उसके अनुमान लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा है बालक के शरीर शारीरिक विकास के साथ ही उसका मानसिक विकास भी होता है। उदाहरण के लिए बालक की आयु में वृद्धि के साथ साथ उसकी मानसिकता, भावुकता के गुण भी जन्म लेते हैं और बढ़ते हैं। अतः विकास मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होते हैं। मात्रात्मक का मतलब कि वो वृद्धि कर रहा है तो ये मात्रात्मक हो गया, लेकिन उसमें कोई गुण का यानी कि धीरे धीरे जैसे जैसे बच्चे बच्चे क्या होते हैं, बड़े होते जाते हैं, मैच्योर होते जाते हैं, हमें लोगों का जैसे जैसे एज बढ़ता जाएगा हमें लोगों के प्रति ज्ञान, समाज के बारे में ज्ञान हो जाएगा। तो ये जो होता है ये क्या होता है, गुणात्मक होते हैं, ठीक है। मात्रात्मक वृद्धि हो रही है, विकास हो रहा है, उम्र बढ़ रहा है, वजन बढ़ रहा है, तो ये मात्रात्मक हो गया जिसको हम लोग माप सकते हैं। उम्र तेईस साल का हो गया, बाईस साल का हो गया, ओके। गुणात्मक उसमें उसमें उसकी मानसिकता का विकास हो रहा है, वो धीरे धीरे भावुक होते जा रहा है, गंभीर होते जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें कैसी होती है, मात्रात्मक, ओके। चलिए गुणात्मक। अब सेवन नंबर पे हम लोग देखेंगे तो सेवन नंबर पे है पूर्व सूचनीय। पूर्व सूचनीय का मतलब कि कोई विकास हो रहा है, अभी विकास हो रहा है तो बाद में ये विकास होने वाला है, ये होता है पूर्व सूचनीय। क्या होता है, ये होता है पूर्व सूचनीय। एक विकास क्या है, विकास एक निरंतर प्रक्रिया होती है, वही चीज़ हो गया, विकास एक निरंतर प्रक्रिया होती है। विकास की प्रत्येक अवस्था अगली अवस्था को प्रभावित करता था, पूर्व अवस्था के द्वारा आगामी अवस्था का अनुमान लगाया जा सकता है, ओके। उदाहरण के लिए जैसे मंद बुद्धि और तीव्र बुद्धि छात्रों का अनुमान बाल बाल्यावस्था से ही लग जाता है। कैसे लग जाता है, क्योंकि बालक जो बच्चे पढ़ने में तेज़ होते हैं उनको हम लोग कहते हैं नहीं बहुत प्रखर बुद्धि का है, बहुत टैलेंटेड है, ये सारी बातें हम लोग करते हैं। तो कैसे कर रहे हैं, बच्चे की एक्टिविटी को देखकर ही कर रहे हैं, ठीक है। बच्चा एक्टिविटी कर रहा है, पढ़ने में कितना तेज़ है, कितना वो वर्क कर रहा है, इन सब चीज़ों को देखकर ही हम एक अनुमान लगाते हैं कि ये बच्चा मंद बुद्धि का है या तीव्र बुद्धि का है, ठीक है। तो ये विकास जो होता है ये क्या होती है, पूर्व की सूचनीय होती है, यानी पूर्व को एक सूचना दे देती है कि भविष्य में क्या करने वाला है, ओके। उसके बाद एट नंबर हम लोग देखेंगे विकास में विशिष्टता पाई जाती है, बिल्कुल बात सही है कि सब जो विकास होता है उसमें कोई ना कोई एक विशिष्ट विशेषता होती है। जैसे मानो कि प्रत्येक अवस्था में कुछ संकुलों का विकास होता है। जैसे अपने फील्डमैन ने क्या कहा है, आपके फील्डमैन ने कहा है कि मानव जीवन में अनेक अवस्थाएँ गुजरता है, मानव जीवन अनेक अवस्थाओं में गुजरता है। मानव जीवन गर्भीय अवस्था से किसी भी अवस्था में कम नहीं होता। प्रत्येक अवस्था में प्रभावशाली विशेषताएं उभरती हैं जिसमें विशेषताएं पाई जाती हैं। सबकी अपनी एक विशेषता होती है। जैसे किशोरावस्था को हम लोग तूफान की अवस्था कहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ संघर्ष की अवस्था हो गई, तनाव की अवस्था, तो ये सबकी अपनी एक अवस्था की सबकी अपनी एक विशेषता होती है, एक उसमें क्या होती है, विशेषताएं पाई जाती हैं। उसके बाद कुछ पॉइंट आप लोग और देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी आप लोगों का। विकास क्या है यहाँ पे, तो विकास परिवर्तन विकास परिवर्तनों की एक प्रारंभिक श्रृंखला के रूप में होती है। कहने का मतलब है जो भी विकास होता है वही चीज़ हो गया कि स्पष्ट है कि कोई भी विकास हो तो वो कैसी होती है, एक श्रृंखला के रूप में होती है। श्रृंखला का रूप कहने का मतलब हो गया जब कोई विकास हो रहा है, जैसे एक बालक है पहले जन्म लेता है तो वो सोता रहता है, क्या करता है वो सोता रहता है, फिर क्या करता है, फिर वो बैठना सीखता है, देन वो चलना सीखता है, देन वो दौड़ना सीखता है। तो ये क्रियाएं क्या हो रही हैं, एक गतिशील श्रृंखला के रूप में कार्य कर रही हैं। ओके, क्या कर रही हैं, गतिशील श्रृंखला के रूप में कार्य करती हैं। उसके बाद टेन नंबर आप लोग देखेंगे, टेन नंबर पे आपका दिया गया है विकास सदैव क्रमबद्ध रूप से होता है। अभी ऊपर आप लोगों ने पढ़ लिया कि विकास कैसा होता है, क्रमबद्ध रूप से होता है। पहले बालक चलना सीखता है, तब वो बैठना सीखता है, क्योंकि हम सबको पता है जब तक बालक बैठना नहीं सीखेगा तब तक वो चलना नहीं सीखेगा। तो ये एक क्रम होता है। एक ग्यारह नंबर पे हम लोग देखेंगे, ग्यारह नंबर जो आपका पॉइंट है विकास क्रम में हो, देखिए यहाँ पे क्रम है कर्म नहीं, इसको थोड़ा से सही करिएगा, ठीक है। विकास क्रम में होने वाली परिवर्तन सदैव परि, जो है पारस्परिक संबंधित होते हैं। ये अभी आप लोगों ने ऊपर ये भी स्पष्ट हो गया है कि जो भी विकास होती है वो एक दूसरे से संबंधित होते हैं। जैसे कि आपकी किशोरावस्था होगी, बाल्य, पहले आपका क्या शैशवावस्था, फिर बाल्यावस्था, फिर किशोरावस्था, युवावस्था, तो ये सदैव ये सब आपस में संबंधित होते हैं। जैसे कि अगर आप लोग देखेंगे कि बालक का पहले क्रियात्मक विकास अच्छा होगा तो उसका संवेगात्मक विकास भी अच्छा होगा, उसका सामाजिक विकास भी अच्छा होगा, उसका मानसिक विकास भी अच्छा होगा। तो विकास की जितनी भी विशेषताएं हैं हम उसके आधार पे कह सकते हैं कि विकास क्या होता है, एक प्रकार की प्रगति की दिशा में एक योजनाबद्ध प्रक्रिया है जिसमें विकास के समस्त पक्ष एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से बनते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। तो ये आपका क्या था, ये आपका था आज का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको यहाँ पे सभी सेमेस्टर के Home science यानी एमए के सभी सेमेस्टर के Home science आपको मिल जाएंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड कोई भी हो। ओके, अगर कोई क्वेश्चन आप लोग को स्पेशली पढ़ना है, कोई टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग पूछ सकते हैं। और हाँ, आप लोग बार-बार बुक पूछ रहे हो कि मैम कौन सी बुक लें, तो अभी हम आप लोगों को बता दें कि अभी कोई भी बुक नहीं आई हुई है जिसमें आपका पूरा सिलेबस है, तो आपको टॉपिक पढ़ना है और मैं टॉपिक हर एक टॉपिक को दे रही हूँ। आप लोग कमेंट करिएगा, मैं वो भी टॉपिक आपको प्रोवाइड करवा दूँगी, बस कमेंट आपको करना है। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।